नमस्ते बच्चों, आपका स्वागत है हर घर पाठशाला की आज की वीडियो में। आज का जो पाठ है उसका नाम है बंदर गया खेत में भाग। तो इस पाठ के बारे में आपने वीडियो देखी होगी, पाठ को सुना होगा। तो हम इस वर्कशीट को करना शुरू करते हैं। तो आइए जानते हैं कि जैसे बंदर चलनी बिछाकर, जैसे बंदर चलनी बिछाकर और सूप ओढ़कर सो गया, वैसे ही जैसे बंदर चलनी बिछाकर और सूप ओढ़कर सो गया, वैसे ही हाथी पत्ते बिछाकर और झाड़ियाँ ओढ़कर सोता होगा। हाथी कैसे सोता होगा? पत्ते बिछाता होगा और झाड़ियाँ ओढ़कर सोता होगा। और चींटी जो है, चींटी कैसे सोती है? चींटी रेत या मिट्टी बिछाकर और तिनके ओढ़कर सोती होगी। तिन, तिनके यानी कि घास के छोटे छोटे जो पत्ते होते हैं उनको हम तिनके बोलेंगे। और गिलहरी घास बिछाकर और पत्ते ओढ़कर सोती होगी। गिलहरी घास बिछाकर और पत्ते ओढ़कर सोती होगी। शेर जानवरों की खाल बिछाकर और ओढ़कर सोता होगा। आप बताओ, आप क्या बिछाकर और ओढ़कर सोते हैं? तो आपने ये बताना है, हमें लिखना है कि आप क्या बिछाकर और क्या ओढ़कर सोते हैं। तो कार्यपत्र पत्र जो है, प्रश्न यह है कि बंदर चलनी बिछाकर और सूप ओढ़कर सो गया। तो हमने ये लिखना है कि ये कहते कैसे सोते होंगे। हाथी क्या बिछाकर सोता होगा और क्या ओढ़कर सोता होगा। तो इसका, इस प्रश्न का उत्तर जैसे कि हमने ये भी पढ़ा पीछे कि हाथी पत्ते बिछाकर और झाड़ियां ओढ़कर सोता है। हाथी हाथी क्या बिछाता है? हाथी बिछाता है पत्ते। हाथी बिछाता है पत्ते। हाथी क्या बिछाता है? प शिरोरेखा त और इसके ऊपर त के ऊपर भी इस तरह से, और पत्ते। और क्या ओढ़ता है? वो ओढ़ता है झाड़ियां। क्या ओढ़ता है? झा ड़ी या झाड़ियां। आगे बढ़ते हैं, चिड़ियां। चींटी क्या ओढ़कर या क्या बिछा कर सकती होगी? तो फिर से इसके लिए है हम पीछे जा सकते हैं। तो चींटी रेत मिट्टी बिछाकर और तिनके ओढ़कर सोती है। तो क्या बिछाती है? चींटी बिछाती है मिट्टी या ये रेत, रेत और तिनके, ती ति ति, न, तिन, क, ए की मात्रा के, तिनके। अच्छा, गिलहरी के बारे में भी पता करने के लिए कार्यपत्रक फिर से देखते हैं हम। गिलहरी घास बिछाकर और पत्ते ओढ़कर सोती है। गिलहरी गिलहरी घास बिछाती होगी, घास। तो इसको हम फिर से लिखेंगे, घास, घास बिछाती है और मुझे लगता है पत्ते ओढ़ती होगी। शेर क्या करता है? शेर खाल, जो जानवरों की खाल है, ख, आ की मात्रा खा, ल खाल, ख और आ की मात्रा खा और ल खाल। तो आगे देखते हैं आगे क्या है। तो ये जो कार्यपत्रक है वो यहीं पे समाप्त होता है। तो जैसे कि हमने लिखा, देखा कि हाथी पत्ते और झाड़ियाँ बिछाकर ओढ़ ओढ़कर सोता है, चींटी रेत बिछाकर और तिनके ओढ़कर सोती है, गिलहरी घास बिछाकर और पत्ते ओढ़कर सोती है और शेर खाल बिछाकर और ओढ़कर सोता होगा। तो ये वीडियो यहीं पे समाप्त होती है। मिलते हैं किसी अन्य वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद। आप अपना ध्यान रखिए।